मित्रों, आज हम लोग हल करेंगे दिसंबर 2012 का सेकंड पेपर। चलिए थोड़ा सा इसको हम बड़ा कर लेते हैं। अब हम लोग के सामने सामने बिल्कुल दिख रहा है। देखिए इसमें जो पहला प्रश्न है, atom for peace plan. Atom for peace की धारणा निम्नलिखित में से किसने प्रस्तावित किया था? तो वो थे आइजनहावर। वो थे आइजनहावर। दूसरा प्रश्न है, कैनबरा कमीशन संबंधित है। तो कैनबरा कमीशन जो संबंधित है वो है नाभिकीय हथियारों के विलोपन से। ठीक है। तीसरा प्रश्न है, पीपुल स्टेट एंड फियर का लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं बैरी बुजान। चौथा प्रश्न है, किसने यह विचार व्यक्त किया कि एक दूसरे प्रकार की हिंसा का मार्ग प्रशस्त हो रहा है जो गोली या बम के समान विनाशक है, यह संस्थाओं द्वारा की जा रही हिंसा है। तो ये कथन है रॉबर्ट एफ कैनेडी का, जो कि अमेरिकी राजनयिक हैं। इन्होंने सिविल राइट मूव मूवमेंट में अफ्रीकी रंगभेद हटाने में सहयोग किया था। पांचवा प्रश्न है, किसने यह विचार व्यक्त किया कि मुझे गरीबों की मुस्कान में ईश्वर दिखाई देता है? तो वो थे एम के गांधी, मोहनदास करमचंद गांधी। निम्नलिखित में से कौन मानव सुरक्षा विमर्श का अंग नहीं है? वो है रक्षा व्यय। विकल्प डी हमारा सही होगा। सातवां प्रश्न है, पूर्व सोवियत संघ के निम्नांकित राज्यों में से कौन सा एक समूह सोवियत संघ के विघटन के पश्चात नाभिकीय हथियारों पर अपना दावा त्याग दिया था? कौन सा एक समूह है? वो समूह है बेलारूस, कजाकिस्तान और यूक्रेन। विकल्प डी हमारा सही होगा। आठवां नंबर है, राष्ट्रीय एजेंसी जांच अर्थात निया जिस ध्येय के साथ स्थापित की गई है उसका ध्येय है आतंकवादी कारगुजारियों की जांच के लिए। नौवां नंबर है, निम्नलिखित में से कौन अपार्टमेंट एंड हिस्ट्री का लेखक है? Apartment armament and history, sorry बच्चों, आर्मामेंट एंड हिस्ट्री उसके लेखक हैं जे एफ सी फुलर। दसवां प्रश्न है, निम्न में से किसकी भारत के साथ खुली थलीय सीमा है? वो है नेपाल के साथ। निम्नलिखित में से किसे युद्ध के सिद्धांत के रूप में मान्य नहीं किया गया है? वो है औद्योगिक शक्ति को। निम्नलिखित में से कौन पूर्वोत्तर भारत में सक्रिय नहीं है? पूर्वोत्तर भारत में सक्रिय नहीं है वो है तालिबान, जो कि अफगानिस्तान में है। तेरह नंबर, इक्कीसवीं शताब्दी के सुरक्षा विमर्श में निम्नलिखित में से किसे अस्तित्व के लिए खतरों में नहीं लिया गया है? वो है दंगे। विकल्प डी हमारा सही होगा। प्रिपेयर ऑफ पेरिस के लेखक हैं जनरल के बी कृष्णा राव। पंद्रह नंबर है, निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय चरित्र को सामुद्रिक शक्ति के तत्वों में एक रूप में, एक के रूप में शामिल किया है या प्रतिपादित किया है, वो थे अल्फ्रेड महान, अमेरिकन सामुद्रिक शक्ति विचारक। प्राचीन भारत में अंतर्राज्य संबंधों के मंडल सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, वो थे कौटिल्य। ऑपरेशन ग्रीन हंट शुरू किया गया था वामपंथी अतिवाद नक्सलवाद का दमन करने के लिए। वह वर्ष जब विदेश प्रायोजित आतंकवादियों द्वारा आईसी आठ सौ चौदह विमान का बलान्नयन या अपहरण किया गया था, वो उन्नीस सौ निन्यानवे में। उन्नीस नंबर क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित है, वो है जलवायु परिवर्तन से। बीस नंबर का प्रश्न है, बीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संभावित जैविक युद्ध कर्म के कारक हैं? वो है एंथ्रेक्स। विंग्स ऑफ फायर जीवन वृत्त है एपीजे अब्दुल कलाम की। संपोष्य विकास के विचार को जिसके द्वारा प्रकट किया गया वो है ब्रंटलैंड कमीशन। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ निम्नलिखित निम्नांकित का अनुश्रवण करने के लिए स्थापित किया गया है, वो है मुक्त व्यापार। नई विश्व व्यवस्था में निम्नांकित को में से किसका महत्व कम हो गया है, वो है विचारधारा के ऊपर अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष। पच्चीस नंबर प्रश्न है, श्रीलंका में भारतीय शांति स्थापन सेना किस समयांतराल में लगाई गई थी? तो वो है उन्नीस सौ सत्तासी से उन्नीस सौ नब्बे तक। निम्नलिखित में से कौन अफगानिस्तान में दूसरा बड़ा निर्जातीय समुदाय है? वो है ताजिक। सत्ताईस नंबर, निम्नलिखित निम्नांकित हथियारों को उनके मूल निर्माता देश के साथ सुमेलित करना है। तालिका वन में देश हथियार हैं, तालिका दो में देश हैं। पैट्रियाट ये अमेरिका की मिसाइल है, डोंगफेंग ये चीन की है, टी छप्पन ये रूस का ये रूस रूस का हथियार है, अरिहंत ये भारत का है। अट्ठाईस नंबर, निम्नांकित सैन्य कमांडरों को उन युद्ध घट युद्ध की घटनाओं के साथ सुमेलित करना है जिसके साथ वे जुड़े थे। जनरल माले जनरल मानेकशा ये उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध, बांग्लादेश युद्ध या भारत पाक उन्नीस सौ इकहत्तर युद्ध के साथ संबंधित हैं। जनरल के सुंदर जी ये ऑपरेशन ब्रास टैंक के साथ संबंधित हैं। जनरल जे एन चौधरी ये संबंधित हैं भारत पाकिस्तान उन्नीस सौ पैंसठ से। जनरल वी पी मलिक ये कारगिल युद्ध से संबंधित हैं। ये हो गया हमारा अट्ठाईस नंबर। उनतीस नंबर, निम्नलिखित लेखकों को उनके द्वारा लिखी गई पुस्तकों के साथ सुमेलित करना है। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग भी करना है। फ्रांसिस फुकुयामा, इन्होंने जो पुस्तक in end of history end of last man, ये इनकी पुस्तक है फ्रांसिस फुकुयामा की। नेविल मैकफेल, ये इन्होंने लिखा था India China war. General K Sundar ji, इन्होंने लिखा था blind man of Hindustan. General B M Kaul, इन्होंने लिखा था अनटोल्ड स्टोरी।
चलिए तीसरा नंबर, तीस नंबर जो प्रश्न है, निम्नलिखित देशों को उनकी उपस्थिति के क्षेत्र के साथ सुमेलित करिए। अजरबैजान ये काकेशस क्षेत्र में है, तजाकिस्तान मध्य एशिया का क्षेत्र है, सीरिया मध्य पूर्व, सीरिया मध्य पूर्व का क्षेत्र है और लातविया ये पूर्वी यूरोप का क्षेत्र है। जो एक बार फिर से हम इसको देख लेते हैं। इसमें जो मिलाया गया है, अजरबैजान ये काकेशस क्षेत्र है, तजाकिस्तान मध्य एशिया का क्षेत्र है, सीरिया मध्य पूर्व का क्षेत्र है, लातविया ये पूर्वी यूरोप का क्षेत्र है। इकतीस नंबर है, निम्नांकित देशों को उनकी महासागरीय सागरीय तटीय अवस्थिति के साथ सुमेलित कीजिए। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करिए। अटलांटिक महासागर ये अंगोला के पास स्थित है, अंगोला अटलांटिक महासागर के पास स्थित है। हिंद महासागर के साथ तंजानिया है, भूमध्य सागर में ट्यूनेशिया है और काला सागर में बुल्गारिया है। इकतीस नंबर, आगे हम आगे बढ़ते हैं। बत्तीस नंबर तालिका में भी सुमेलित करना है। उपनिवेश विरोधी राष्ट्रवाद ये एशियाई देशों में है, एशियाई देशों में जुड़े हैं इससे। राजनीतिक धार्मिक राष्ट्रवाद ये मध्य पूर्व के देश जुड़े हैं। उग्र राष्ट्रवाद ये पश्चिम यूरोपीय देश हैं। मेल्टिंग पॉट राष्ट्रवाद ये अमेरिका का है, अमेरिका जुड़ा है। तैंतीस नंबर, हथियारों को इसमें भी मिलाना है, मिसाइलों को। हत्फ वन फाइव ये पाकिस्तान का है, जेरिको इजराइल का प्रक्षेपास्त्र है, पैट्रियाट ये संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रक्षेपास्त्र है और अग्नि टू भारत का प्रक्षेपास्त्र है। चौंतीस नंबर, आगे बढ़ते हैं हम लोग। चौंतीस नंबर जो है, तालिका एक को दो से मिलाना है। टलैटोलोलको संधि ये है लैटिन अमेरिका में नाभिकीय आयुध मुक्त क्षेत्र, ये टलैटोलोलको संधि से संबंधित है। रेरोतोंगा संधि ये दक्षिण प्रशांत क्षेत्र को नाभिकीय आयुध मुक्त बनाने से संबंधित है। पेलिंडवा संधि ये अफ्रीका को नाभिकीय आयुध मुक्त क्षेत्र बनाने से संबंधित है। और सी एफ सी ई जो है ये यूरोप में सुरक्षा एवं सहयोग सम्मेलन से संबंधित है। पैंतीस number Rommel papers, Rommel papers ये बिजिल बी एच लिडिल हार्ट ने लिखा है। Peace and war Raymond Aron की लिखी हुई पुस्तक है। रेड कोफ्ट कोटफ टू ओलिग्रीव ओलिव ग्रीन ये बी लांगर की लिखी हुई है। डिफेंडिंग इंडिया ये जसवंत सिंह की लिखी हुई है। चलिए छत्तीस नंबर प्रश्न है, तालिका एक को तालिका दो से मिलाना है। सामूहिक सुरक्षा ये सब के लिए एक, सब एक सब के लिए और सब एक के लिए, इसका मूल मंत्र है सामूहिक सुरक्षा का। बी शस्त्र नियंत्रण, अपेक्षाकृत कम हथियारों का तात्पर्य और बड़ी सुरक्षा, ये इससे संबंधित है। शक्ति संतुलन, ये दो शक्तियों के बीच साम्यावस्था। भयादोहन, विनाश का स्वीकृत कार्य स्तर।
सैंतीस नंबर अभिकथन और तर्क है, इसमें देखते हैं हम लोग। अभिकथन ए, हाल के वर्षों में संयुक्त राज्य अमेरिका का सैन्य व्यय विश्व के सैन्य व्यय के पंद्रह प्रतिशत से भी अधिक रहा। ग्लोबीय वित्तीय संकट और आर्थिक मंदी विश्व सैन्य व्यय पर बहुत कम संघात करते हैं। ए और आर दोनों सही है, किंतु आर ए का कारण नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अड़तीस नंबर प्रश्न पर। ये भी अभिकथन और तर्क पर ही संबंधित है। सद्दाम हुसैन आक्रामक एवं असुरक्षित था, इसलिए उसने कुवैत पर हमला किया। वैसे ये तो गलत ही लग रहा है। सद्दाम हुसैन आक्रामक एवं असुरक्षित था, लेकिन इसलिए उसने कुवैत पर हमला किया। तर्क क्या है? इराक को अपना कर्ज चुकाने और अपनी अर्थव्यवस्था को विकसित करने के लिए अधिक तेल संसाधनों की आवश्यकता थी। ए और आर सही है, विकल्प में तो यही दिया जा रहा है, और आर ए का कारण को समर्थित करता है, भी सही है। उनतालीस नंबर अभिकथन एवं तर्क को सही कूट चुनना है। साइबर स्पेस में सेनाओं, आतंकवादियों और अपराधियों द्वारा प्रयुक्त साधन एवं समरतंत्र समान है। सेनाओं, आतंकवादियों और अपराधियों के अंतिम लक्ष्य समान होते हैं। ए सही है किंतु आर सही नहीं है। विकल्प सी में सही होगा। अब देखते हैं चालीस नंबर अभिकथन ए, घरेलू घरेलू विधि की भांति अंतर्राष्ट्रीय विधि का सूत्रपात विभिन्न स्रोतों से होता है। तर्क क्या है? संधियां, न्यायालय, प्राधिकृत संस्थाएं एवं रीति रिवाज अंतर्राष्ट्रीय कानून के स्रोत हैं। इसमें ए और आर दोनों सही हैं, विकल्प डी सही होगा। निम्नांकित देशों के उच्चतम से निम्नतम की ओर सैन्य व्यय को वर्तमान समय में अवरोही क्रम में प्रस्तुत कीजिए। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कीजिए। सबसे अधिक व्यय अमेरिका, उसके बाद चीन, फिर फ्रांस, फिर यूके, फिर रूस। ये डी सही है। सबसे अधिक रक्षा व्यय करता है अमेरिका, उसके बाद चीन, उसके बाद फ्रांस, उसके बाद ब्रिटेन, उसके बाद रूस। बयालीस नंबर, निम्नांकित नाभिकीय सिद्धांतों को उस कालानुक्रम में प्रस्तुत कीजिए जिस कालानुक्रम में उनका सूत्रपात हुआ है। इसमें विकल्प ए सही होगा। सबसे पहले स्ट्रेटजी ऑफ मासिव रिटेलिएशन, उसके बाद स्ट्रेटजी ऑफ फ्लेक्सिबल रिस्पांस अर्थात मैड, उसके बाद स्ट्रेटजिक डिफेंस इनिशिएटिव एफडीआई। इन तीनों का क्रम यही है, विकल्प सही है। तिरालीस नंबर, एक सही तिरालीस नंबर, एक सही कालक्रमानुसार निम्न विचारकों को प्रस्तुत कीजिए। इसमें जो सही कालक्रम है वो है A T Mahan, Mackinder, Haushofer, F B John. चौवालीस नंबर, दक्षिण एशियाई राष्ट्रों की स्वतंत्रता प्राप्ति को कालानु कालक्रमानुसार सही अनुक्रम में प्रस्तुत कीजिए। वो है पाकिस्तान, भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश। पहले पाकिस्तान, फिर भारत, फिर श्रीलंका, फिर अंत में बांग्लादेश। पैंतालीस नंबर, एकीकृत सिद्धांत के चरणों का सही क्रम प्रस्तुत कीजिए। सबसे पहले विचार, निर्णय, क्रिया, क्षेत्र, परिक्षेत्र। विकल्प बी आपका सही होगा, विचार, निर्णय, क्रिया, क्षेत्र, परिक्षेत्र। छियालीस नंबर, छब्बीस बटे ग्यारह निम्नलिखित पर आतंकवादी हमले को इंगित करता है। वो है मुंबई स्थित होटल ताजमहल और ट्राइडेंट ओबेराय पर छब्बीस बटे ग्यारह हमला। Forty seven number, cyber space शब्द किसने दिया? वो है विलियम गिब्सन ने। अड़तालीस नंबर, रेड कॉरिडोर निम्न में से किसका प्रस्तावित लक्ष्य है? वामपंथी माओवादियों और नक्सलवादियों का। उनचास नंबर, निम्नलिखित में से कौन पंचशील का सिद्धांत नहीं है? वो है विश्व शांति। पचास नंबर, फाकलैंड युद्ध निम्नलिखित में से किन के बीच लड़ा गया? तो लड़ा गया था अर्जेंटीना और ब्रिटेन के बीच में। ये चैप्टर समाप्त हुआ।